हाई फ्रेंड्स, मेरा नाम राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. तो आज की वीडियो में मैं आपको Intel HD graphics की जो बेस्ट सेटिंग्स हैं वो बताऊंगा। अगर आप उनको अप्लाई करते हैं तो आपकी जो Gaming परफॉर्मेंस है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी और जो आपकी Gaming का FPS है वो भी काफ़ी हद तक बूस्ट कर जाएगा। तो उसके लिए जो सबसे पहला स्टेप आपने लेना है, आपने डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले सेटिंग्स का, इस पर आपने क्लिक करना है। आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो लास्ट में आपको ऑप्शन मिलेगा ग्राफिक्स सेटिंग्स का, इस पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपने क्लिक करना है ब्राउज पे और जो भी आप गेम प्ले करते हैं उसका जो शॉर्टकट होगा आपके डेस्कटॉप पे या फिर कहीं भी आपने उसका शॉर्टकट रखा है, फॉर एग्जांपल ये मेरा एक शॉर्टकट है IGI game का मेरे डेस्कटॉप पे, तो आपने अपने गेम के शॉर्टकट को सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद ऐड पे क्लिक कर देना है, उसको सेलेक्ट करके ऐड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपकी जो वो गेम है वो ऐड हो जाएगी। उसके बाद आपने ऑप्शंस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा हाई परफॉर्मेंस का, इसको सेलेक्ट करके आपने सेव कर देना है और इसके बाद हम इसको कट करेंगे। तो ये आपका पहला स्टेप रहेगा। जो दूसरा स्टेप है, आपने डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करना है और उसके बाद आपने क्लिक करना है ग्राफिक प्रॉपर्टीज़ पे। उसके बाद आपने क्लिक करना है थ्री डी ऑप्शन पे। यहाँ पे आपको जो ये एप्लीकेशन ऑप्टिमल मोड है इसको इनेबल रखना है और जो जनरल सेटिंग्स है ना, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कस्टम सेटिंग्स का, इस पे आपने क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा एंटी अलाइसिंग का। इस ऑप्शन के अंदर आपने जो ये ऑप्शन है टर्न ऑफ एंटी अलाइसिस, इसको सेलेक्ट कर लेना है। बस यही आपने करना है। उसके बाद अप्लाई पे क्लिक कर देना है और उसके बाद येस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये जो बैक वाला ऑप्शन है इस पर आपने क्लिक करना है और उसके बाद आपने वीडियोज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। टॉप पे वीडियोज़ के पास आपको ये ड्रैग डाउन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करो और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा इमेज इन्हेंसमेंट, इस पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपको एडवांस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन सेटिंग्स के अंदर ऑप्शन मिलेगा ड्राइवर कस्टम सेटिंग्स, इस पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे जो ये लिखा हुआ है पार्टिशियल रिडक्शन, इसको आपने ज़ीरो पे सेट रहने देना है। इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके आपने इसको ज़ीरो पे सेट कर देना है, कोई भी नंबर आगे नहीं बढ़ाना, ज़ीरो पर रहने देना है और ये दोनों ऑप्शन इनेबल रहेंगे। उसके बाद आपने अप्लाई पे क्लिक कर देना है, येस पे क्लिक कर देना है। बस इसके बाद इस विंडो को कट करेंगे। उसके बाद अपने सिस्टम को आप रीस्टार्ट कर देना और आप देखेंगे कि Intel HD graphics के अंदर भी आपका जो Gaming परफॉर्मेंस है इस सेटिंग को अप्लाई करने के बाद काफ़ी हद तक बूस्ट कर जाएगा। आपको जो FPS है वो भी बूस्ट कर जाएगा इसके बाद। तो ये था इस वीडियो में। Thank you.